एक और आवाज ऐसी है जिसकी गूंज आज भी सात समंदर पार यूनाइटेड नेशंस तक सुनाई देती है। मिलिए हमारे अगले दो ग्रेट इंडियंस से।
भारत के तीन सबसे बड़े नागरिक सम्मान हैं आपके नाम, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और भारत रत्न। आपने तेरह साल की उम्र में अपना सुरीला सफर शुरू किया और पचास हजार से ज्यादा गाने गाकर बनी Playback सिंगिंग की मल्लिका। कौन भूल सकता है कि यही आवाज पंडित नेहरू की आंखों से आंसू बनकर छलक उठी थी। Voice of the millennium, nightingale of India जैसे खिताबों से दुनिया ने जिन्हें नवाजा है, Lata Mangeshkar.
Welcome back to the greatest Indian finale. Social scientist ने Indian ऑडियंसेस को दो हिस्सों में बांट रखा था, मैसेस यानी फ्रंट रो वाले और क्लासेस यानी बालकनी वाले। थियरी परफेक्ट थी, लेकिन गड़बड़ तो तब हो गई जब किसी ने बालकनी और फ्रंट रो के बीच की दीवार गिरा दी। एक हीरोइन जिसकी अदाओं पर दोनों तरफ से सीटियां बजने लगी, दोनों तरफ से सिक्के उछलने लगे, दोनों तरफ से ठुमके लगने लगे। She is the one who united India in her own unique style. Ladies and gentlemen, please welcome actress par excellence, Mrs. Madhuri Dixit Nene.
Madhuri ji, आपको मैं पहले हॉट सीट में रखूंगा because we have we have the ultimate quiz master here, लेकिन मैं आपको कुछ सवाल पूछने वाला हूं।
जी। वही अमित जी को देखते ही मैं डर गई पहले, मैंने बोला ये कुछ यहाँ।
<laughs> पहला सवाल, अगर आपको कपिल, सचिन और गावस्कर तीनों में चुनना पड़ा, किसे चुनेंगी आप?
जी। सचिन, वैसे तीनों ही बहुत अच्छे हैं और <laughs> ओके
नहीं नहीं, आपने सचिन चुन लिया, हो गया। अगर मैं आपको कहूं माधुरी जी, आप चुनिए दिलीप कुमार, देव आनंद और राज कपूर के बीच में, अमिताभ बच्चन का नाम भी नहीं ले रहा,
मैं लेने वाली थी वैसे।
लेना भी नहीं चाहिए।
<laughs> लेना भी नहीं चाहिए, लेकिन इन तीनों में अगर आपको चुनना पड़ा तो
बाप रे, ये, ये तो आते ही हॉट सीट, बहुत मुश्किल, मैं कांप रही हूँ। अम, ये तो तीनों ही नाम इतने बड़े कलाकार और इतने अच्छे, अ, चुनना बहुत मुश्किल है, लेकिन, अम, चुनना ही पड़ेगा।
who would you like to co-star with?
<laughs> um, Well, all three, but since you're saying one, um, Dilip Kumar.
All three or one? Dilip Kumar, okay. अगर आपको चुनना पड़ा किशोर कुमार, मोहम्मद रफी और Lata Mangeshkar के बीच।
ये तो बहुत मुश्किल में डाल दिया आपने। I am sure जो जूरी थी और जो ऑडियंस था सभी को बहुत मुश्किल हुआ होगा कि ऐसे नाम कैसे चुने, एक नाम इन तीनों में से, क्योंकि तीनों ही बहुत अच्छे कलाकार और मतलब उनके अपने फील्ड्स में इतना अच्छा नाम, और It's very difficult लेकिन uh, मैं वो आवाज़ चुनूँगी जो uh, जिनका मेरे साथ एसोसिएशन रहा है और मैंने उनके गानों पे डांस किया है और वो हैं Lata दीदी।
Okay, so Lata Mangeshkar is your choice.
Madhuri ji Lata Mangeshkar ने मधुबाला से लेकर प्रीति जिंटा तक
जी।
पचास हज़ार से भी ज़्यादा गाने गाए हैं।
जी।
माधुरी जी, आपके सबसे पॉपुलर डांस नंबर्स भी Lata जी ने गाए हैं। तो क्या आपको लगता है कि कहीं आपकी कामयाबी में उनका थोड़ा सा हिस्सा है?
जी बिल्कुल। मैं मुझे याद है जब पहली बार Lata दीदी ने मेरे लिए Playback दिया था और वो था फिल्म राम लखन। गाना था बड़ा दुख दीना, ओ राम जी बड़ा दुख दीना। और पहली बार मेरे करियर में Lata दीदी मेरे लिए गाने वाली थी और I was so happy that day, क्योंकि जैसे आपने कहा कि इतने बड़े-बड़े कलाकारों के लिए उन्होंने गाया था, जैसे Madhubala ji, Meena ji, Waheeda ji, Vyjayanthimala, you know the list is endless, Asha Parekh, Mumtaz. तो हम हमेशा कहते थे कि मेरे लिए आवाज़ होनी चाहिए और जब उन्होंने पहली बार गाया तो ऐसे लगा जैसे मेरे करियर को एक नया स्तर मिला है। मुझे ऐसे लगा कि मैंने कुछ अचीव किया फाइनली कि Lata बाई ने मेरे लिए गाया। और अ, गाना थोड़ा दुखी टाइप था, लेकिन मुझे लगता है मैं सारा दिन मुस्कुरा रही थी।
You know, I, on that note, let me make you even happier and make that smile go even wider, because joining us now is a very special person, another of our 10 greatest Indians since Gandhi, Lata Mangeshkar. Lata Didi, as she's known, the Nightingale of India, joins us. देश के लोगों ने आपको पंडित नेहरू, सरदार पटेल, अंबेडकर और मदर टेरेसा के साथ गिना है as the 10 greatest Indians. कैसे महसूस कर रही हैं आप to be in this great list?
पहले तो राजदीप जी नमस्कार मेरा। आपने जो सवाल पूछा है आ, वो मेरे लिए बहुत कठिन है। मेरा नाम क्यों चुना गया ये कहना बहुत मुश्किल है, पर मुझे इस बात की खुशी है कि मेरा नाम इतने बड़े-बड़े लोगों के साथ वहाँ जोड़ा गया है। हालांकि मैं इस काबिल नहीं हूँ, पर खुशी की बात है।
Lata दीदी, एकतर साडी खूप सुरेख नेसला होता तुम्ही आज. <laughs> अ, पण आपसे मुझे एक पूछना था कि सब जानते हैं कि पंडित नेहरू आपकी आवाज़ सुनकर रो पड़े थे अ, जब आपने गाया था ए मेरे वतन के लोगों। अ, कैसा मोमेंट था, आपको कैसे लगा आपको तभी?
माधुरी जी नमस्कार। मैं आ, थोड़ी सी डरी हुई थी कि इतनी बड़ी मतलब जनता के सामने गाना है, पर फिर भी मैंने जाके जब गाया वहाँ पे तो मुझे हमारे महबूब खान साहब थे डायरेक्टर, वो लेके गए मुझे बाहर और पंडित जी के सामने मुझे खड़ा किया और पंडित जी ने मुझे कहा कि बेटी तुमने आज मुझे रुला दिया।
And I just want to tell you that I was present there in that function when she sang. It was in the National Stadium in Delhi.
You know, that must have been a very special day. So you, you unite India, as I keep saying, you unite India from, from the 60s to, uh, the 21st century now.
Oh, yeah. Yeah.
But, uh, you know, any, anything about Lata Mangeshkar that stands out for you?
देखिए, अ, सुरताल में जब सही सुर लगता है ना, तो ऐसा लगता है जैसे हमारी आत्मा जो है वो परमात्मा से जुड़ गई है। सितार आपने देखा होगा, ऊपर नॉर्मल तार होते हैं और उसके नीचे सिंपैथेटिक तार होते हैं कुछ पतले, और जब ऊपर वाले तारों का सही सुर लगता है तो नीचे वाले तार जो है अपने आप बज उठते हैं।
जी।
Lata जी जब गाती हैं तो हमारे अंदर जो वो तार है आत्मा का, वो अपने आप बज उठते हैं और एक, एक डोर बंध जाती है परमात्मा के साथ। ये खूबी है Lata जी की आवाज़ में। और मेरे पिताजी से मैंने एक बार पूछा था कि, अ, आपको इनकी आवाज़ में क्या खूबी लगती है, तो उन्होंने बहुत अच्छा वर्णन दिया। उन्होंने कहा कि शहद की धार जो है वो कभी टूटती नहीं है। Lata Mangeshkar जब गाती हैं तो ऐसा लगता है जैसे शहद की धार बह रही है।
अरे वाह। और, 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 हाँ।
और दूसरी बात ये कि शहद एक ऐसा पदार्थ है जो कभी ख़राब ही नहीं होता।
<laughs>
तो Lata Mangeshkar को उन्होंने शहद की धार के साथ उसकी तुलना की।
आ, आप मुझे एक स्टोरी एक बार बता रहे थे, आपके किसी पाकिस्तानी दोस्त ने आपसे कही थी, वो, वो हमारे दर्शकों को बताइए।
हाँ, उनसे कई बार मैं मिलता हूँ और वो विदेश में कई बार मिले मुझसे। एक बार ऐसे ही गुफ्तगू हो रही थी तो उन्होंने कहा कि, अ, देखिए अमिताभ जी, आपके पास सब कुछ है जो हमारे पास है, सिर्फ दो चीज़ें हमारे पास नहीं है जो आपके पास है। मैंने कहा क्या? ताजमहल और Lata Mangeshkar नहीं है।
Ladies and gentlemen, a big hand for Lata Mangeshkar.
Madhuri ji, हम आपके हैं कौन का एक गाना बहुत, अ, पॉपुलर जो था, माई नी माई, एज अ ट्रिब्यूट Lata दीदी के लिए आप, अ, दो लाइन गाएँगे हमारे लिए?
मुझे लगता है भगवान ने मुझे, अ, डांसिंग में एक स्पेशल टैलेंट दी है। गाना तो मैं यूँ ही गाती हूँ, ना मेरी सितार बजती है ना शहद है, लेकिन, <laughs> लेकिन Lata दीदी के लिए मैं ज़रूर दो लाइनें गाऊंगी। अ, अगर मेरी मिस्टेक हो जाए तो प्लीज़ माफ़ कर दीजिए। माई नी माई मुंडेर पे तेरी बोल रहा है कागा, माई नी माई मुंढेर पे तेरी बोल रहा है कागा, जोगन हो गई तेरी दुलारी मन जोगी संग लागा।
क्या बात है। Thank you very much. Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Who is the greatest Indian after Gandhi? आपके मन में कोई ना कोई नाम जरूर होगा। क्या उसी नाम पर इंडिया ने अपने वोटों की मुहर लगा दी है? We'll find out after this very short break. We salute our greatest Indians with this soulful performance.